देखिए, यदि आपका किसी प्रॉपर्टी पर लंबे समय से कब्जा है लेकिन उस प्रॉपर्टी का कोई कागज आपके नाम नहीं है, ठीक है, तो उस प्रॉपर्टी का कागज कानूनी तरीके से आप अपने नाम कैसे बनवाएँ और कागज बनवाने का प्रोसेस क्या है और इसका प्रावधान कहाँ किया गया है, कहाँ लिखा है कि कागज आपको बनाने बना के दिया जाएगा यदि आप प्रॉपर्टी पर कब्जा किए हुए हैं 12-13 साल से, ठीक है, वो सब कुछ प्रावधान बताऊँगा आज मैं विद प्रूफ के, ठीक है। और प्रॉपर्टी दो प्रकार की होती है, एक तो आबादी, कोई प्लॉट, दुकान, आपका घर है, या कोई खेती की जमीन, दोनों का मैं बताऊँगा। पहले बताऊँगा आबादी, प्लॉट, घर वगैरह का, ठीक है, दूसरे में खेती का बताऊँगा। इससे पहले मैं आपसे कहूँगा, देखिए यदि आप कोई भी इस टॉपिक या प्रॉपर्टी से संबंधित किसी भी टॉपिक से जुड़ी सलाह लेना चाहते हैं हमारी टीम से, तो हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है। आते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले देखिए मैं आपको बता दूँ कि आपका कब्जा जो है वो प्रतिकूल होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको वो भी सब कुछ बताऊँगा कि कहाँ लिखा है, कैसे आप कागज बनवाएँ, सब कुछ रेमेडी मैं आपको बताऊँगा विद प्रूफ के। देखिए प्रतिकूल कब्जा, पहले आप रिस्ट्रिक्शन समझ लीजिए कब आप बनवा सकते हैं प्रतिकूल कब्जा। यानी कि देखिए आपका प्रतिकूल कब्जा होना चाहिए, यानी कि 12 वर्षों से निरंतर कब्जा आपका रहा हो, बिना किसी कोई केस चला हो, ना कोई केस चला हो, ना कोई लड़ाई झगड़ा, ना कोई पुलिस रिपोर्ट, आप 12 साल से निरंतर बिना किसी रोक टोक के रह रहे हो, ठीक है। उसके बाद जिसकी जमीन पे आप रह रहे हैं, प्रतिकूल कब्जा मालिकाना हक पाना चाह रहे हैं, वो व्यक्ति अवयस्क ना हो, यानी कि 18 साल से कम का ना हो। दूसरा, वो कोई विधवा ना हो। तीसरा, वो कोई किसी आर्मी सशस्त्र बल में ना हो, क्योंकि भाई क्या होता है, आर्मी वाले भाई बहुत दिन तक बाहर रहते हैं, ऐसे में आप कब्जा कर जाएँगे और आप कहेंगे भाई मुझे मालिकाना हक दे दो, तो वो भी नहीं मिलेगा। तीन कंडीशन में आप ध्यान रख लीजिए। उसके बाद कोई अगर है तो आप उस पर मालिकाना हक ले सकते हैं। अब बात करेंगे भैया प्रावधान कहाँ किया गया है इसका, तो देखिए इसका प्रावधान किया गया है लिमिटेशन एक्ट की सेक्शन 27 में प्रावधान किया गया है। आप मुझसे रूलिंग भी ले सकते हैं, प्रमाण भी ले सकते हैं मुझसे कॉन्टैक्ट करके, ठीक है। 27 में स्पष्ट रूप से प्रावधान किया गया है कि 12 साल से अधिक यदि आपका प्रतिकूल कब्जा है तो आप उस पर मालिकाना हक पा सकेंगे। चलिए ये डेफिनेशन थोड़ा जो है मैं वो आपको समझा दूं, ये थोड़ा जो प्रावधान किया गया है वो भी मैं आपको बता दूं। Extinguishment of right of property, यानी कि प्रॉपर्टी से राइट खत्म होना, ठीक है। अब इसकी परिभाषा क्या करती है, एट द डिटर्मिनेशन, यानी कि कब समाप्त होगा किसी के अधिकार, द पीरियड ऑफ हेरी बाय, यानी कि जो, जो पीरियड जो है वो रखा गया है 64 67 में। जो आप इसका अनुसूची 64 60, 64 और 65 देखेंगे उसमें पीरियड लगाया गया है 12 साल। किसी भी कैसी भी कोई चीज़ हो, ठीक है, चाहे चल चल अचल संपत्ति जो भी हो, 64 और 65 में टाइमिंग दी गई है 12 साल, ठीक है। अब Limited to any person for instituting for a suit for possession, यानी कि उस व्यक्ति को टाइम है कि वो अपने जो पोजीशन जो है वो वापस ले सकता है, सूट फाइल कर सकता है, ठीक है, पोजीशन ऑफ एनी प्रॉपर्टी, किसी भी प्रॉपर्टी के लिए, लेकिन his right to such property shall be extinguished, यानी कि कुछ समय बाद वो अपने राइट को, जो उसके अधिकार हैं वो खत्म हो जाएंगे, ठीक है, एक निश्चित समय के बाद। समय क्या है? 12 साल, ठीक है। तो आप जो लिमिटेशन एक्ट की जो धारा 27 जो है वो आप देख सकते हैं, हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, हिंदी और भी ज़्यादा कठिन है, इसकी टफ है, ठीक है। आप ऐसा समझ लीजिए कि 27 ये कह रही है कि भाई आपके अधिकार जो हैं वो एक समय पर ख़त्म होने लगते हैं। कौन-कौन से अधिकार? आपके वो अधिकार जो कि प्रॉपर्टी के लिए आप सूट फाइल कर सकते हैं, अपने अधिकार वापस ले सकते हैं, अपनी प्रॉपर्टी वापस ले सकते हैं, वो अधिकार एक सीमा, तय सीमा यानी कि 12 साल से अधिक बाद जो है आपके समाप्त होने लगते हैं और एक स्थिति पर समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। तो वो स्पष्ट मैंने आपको बता दिया। तो ये धारा भाई आपके फेवर में, यदि आप मान लीजिए बहुत पुराना कब्जा है तो, तो इसके अनुसार आपको मालिकाना हक मिल जाएगा, ठीक है, और आप कोर्ट में जीत भी सकते हैं। बशर्ते मैंने तीन रिस्ट्रिक्शन बताए, दूसरा आपके पास 12 साल का कोई प्रूफ होना चाहिए, तीसरा आप किराएदार नहीं होना चाहिए, किराएदार कभी मकान का मालिक नहीं बन पाएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं भैया कि अगर आप।